Hello everyone, welcome back to my channel. मैं डॉक्टर अनीता। आज हम डिस्कस करेंगे एजुकेशनल मैनेजमेंट। हमारा ये टॉपिक चल रहे थे, तो ये जो टॉपिक्स हैं ये BTC 4th Sem और M.Ed 4th Sem से रिलेटेड हैं। इस वीडियो को देखने बाद आप जान पाएंगे कि क्लासरूम मैनेजमेंट किस प्रकार किया जाए, टीएलएम जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल होता है उसका मैनेजमेंट किस तरह से किया जाता है, लाइब्रेरी, टेक्स्ट बुक, वर्कबुक और टीचर गाइड जो शिक्षक संदर्शिकाएं होती हैं और डिक्शनरी, इन सभी के बारे में हम जानेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इससे पहले के जो टॉपिक हैं आप प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। तो चलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, एजुकेशनल मैनेजमेंट, शैक्षिक प्रबंधन। जो हमारा ये शैक्षिक प्रबंधन है, जैसे कि हम जानते हैं कि बच्चे के ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए, एजुकेशन की क्वालिटी के लिए जो है हमारा जो मैनेजमेंट, एजुकेशनल मैनेजमेंट है वो प्रॉपर होना चाहिए। इसी रेफरेंस में आई के डेविस ने भी जो शिक्षा व्यवस्था है उसके लिए मैनेजिंग टीचिंग लर्निंग कंसेप्ट को डेवलप किया और इसमें इन्होंने चार स्टेप्स बताए। पहले प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, लीडिंग और कंट्रोलिंग, इन्होंने ये बताए। और जिससे कि जो हमारा मैनेजमेंट है वो इन सभी चीज़ों का मैनेजमेंट हो पाए। मतलब जब, जो हमारा एजुकेशनल मैनेजमेंट है उसमें नीति निर्धारण, जो भी कार्य, कार्य हो रहे हैं उनमें कोऑर्डिनेशन होना, जो पॉलिसी बनाई जा रही है उनका एग्जीक्यूशन कैसे है, ऑर्गेनाइजेशन को किस तरह से अपना आगे काम करना है, सबसे किस तरह से काम कराना है, जो मैन पावर है और या फिजिकल पावर है, ह्यूमन पावर और फिजिकल पावर दोनों को किस तरह से कार्य करवाना है, ये सब हमारा आता है एजुकेशनल मैनेजमेंट के अंतर्गत। अब एजुकेशनल मैनेजमेंट में हम क्या-क्या पढ़ते हैं, इसमें हम देखेंगे कक्षा कक्ष प्रबंधन, classroom management, TLM teaching learning material, learning corner, library का प्रबंधन किस तरह से होगा, टेक्स्ट बुक, वर्कबुक और टीचर्स गाइड, शिक्षक संदर्शिकाएं और शब्दकोश मतलब डिक्शनरी, इसका प्रयोग और प्रबंधन, इन सभी के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। पहले हम देखते हैं कि मीनिंग ऑफ एजुकेशनल मैनेजमेंट। जैसे कि अभी बताया मैंने आपको कि जो आई के डेविस ने जो कंसेप्ट डेवलप किया था उसमें उन्होंने चार चीज़ों को बताया है, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन, लीडिंग और कंट्रोलिंग करना। तो जो हमारा मैनेजमेंट है वो उस स्पेसिफिक जो प्रोसेस होता है उसको ऑर्गेनाइजेशन के विषय में जो निर्णय लेती हैं या जो हमारे प्री डिसाइडेड ऑब्जेक्टिव होते हैं, उन प्री डिसाइडेड ऑब्जेक्टिव को जो हमारे पास ह्यूमन पावर है और फिजिकल रिसोर्सेज हैं, उन दोनों से किस तरह से काम लिया जाता है उन जो हमारे ऑब्जेक्टिव हैं उन ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए, और उनकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनकी एक्टिविटीज़ पर किस तरह की कंट्रोलिंग होती है। तो ये हमारा होता है मैनेजमेंट। मतलब educational management is a work that done by manager, okay, and education management is the process and the agency through which the execution of policy is planned and supervised. ये जो हमारी होती है पॉलिसी होती है, तो जो ये पॉलिसी होती है इनके एग्जीक्यूशन का आयोजन और पर्यवेक्षण यानी कि ऑब्जर्वेशन, सुपरविजन दोनों ही किया जाता है। जैसे कि हेनरी फेयोल ने भी बताया कि शैक्षिक प्रबंधन का अर्थ पहले क्या है, पूर्वानुमान लगा लेना, फोरकास्टिंग करना, फिर योजना बनाना, संगठन करना, निर्देशन करना, कोऑर्डिनेशन करना और कंट्रोलिंग करना। इस तरह से हमने देखा कि जो हमारा शैक्षिक प्रबंधन है वो विज्ञान और कला दोनों है। शैक्षिक प्रबंधन जो है हमारा विज्ञान भी है और कला भी है, ये दोनों ही है। तो ये देखते हैं कि किस तरह से विज्ञान और कला दोनों किस तरह से है। भाई जब हम कला की बात करते हैं तो कला में क्या होता है कि हम अपने विवेक से, अपने एक्सपीरियंस से उसको क्रिएटिव बनाते हैं। इसी तरह से ही शैक्षिक प्रबंधन में भी जो भी रूल्स या प्रिंसिपल अप्लाई किए जाते हैं उनको लागू करने में जो मैनेजर है उसका अपना विवेक, उसके अपने एक्सपीरियंस और उसको साइंस का सहारा लेना पड़ता है। और एक ये एक साइंस है, किस तरह से जो भी हमारा प्रबंधन का क्षेत्र है उसमें अनेक हम वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करते हैं। जो भी हमारी समस्याएं आती हैं उन समस्याओं के समाधान के लिए हमें वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करना पड़ता है। तो इस तरह से जो शैक्षिक प्रबंधन है कला और विज्ञान दोनों है। अब इसके बाद देखते हैं, हाँ, कक्षा कक्ष प्रबंधन, क्लासरूम मैनेजमेंट। तो क्लासरूम मैनेजमेंट क्या है कि हमें क्लास को कैसे मैनेज करना है। जैसे कि कोठारी कमीशन जो कि हमारा 1964-66 में आया था, उसने भी कहा था कि भारत के भाग्य का निर्माण उसकी कक्षाओं में हो रहा है। मतलब भारत का जो भाग्य है हमारी कक्षाओं में पल रहा है, हमारी कक्षाओं में बढ़ रहा है। यदि उसको वहाँ क्लासरूम में ऐसा एनवायरनमेंट मिलेगा, पॉजिटिव एनवायरनमेंट मिलेगा, तभी वो सोसाइटी में आकर पॉजिटिवली बिहेव कर पाएगा। तो इसी इसके लिए हमारा क्लासरूम मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए, इस तरह का मैनेजमेंट होना चाहिए क्लासरूम का कि जब बच्चा क्लास में एंटर करता है तो उसी समय से ही उसका उसके अंदर ऐसी मोटिवेशन आनी चाहिए लर्निंग के लिए, सीखने के लिए वो तैयार होना चाहिए कि मुझे आज मैं क्लास में आया हूँ, मुझे यहाँ से वो सीख कर जाना है। और जो भी वो हमारा क्लासरूम है उस क्लासरूम में पूरा मैनेज होना चाहिए। जो हमारा सिस्टमेटिक होना चाहिए। डेस्क हैं, चेयर हैं, टेबल हैं, जो भी हैं वो पूरी प्रॉपर वे में होने चाहिए और प्रॉपर साइज़ होना चाहिए क्लास का, प्रॉपर लाइट अरेंजमेंट होना चाहिए, सीटिंग अरेंजमेंट भी प्रॉपर होना चाहिए और क्लास में डिसिप्लिन भी ज़रूरी है। क्लास में यदि डिसिप्लिन नहीं होगा तो जो टीचिंग लर्निंग का प्रोसेस है वो प्रॉपर वे में नहीं हो पाएगा। एनवायरनमेंट भी हमारा एकेडमिक एनवायरनमेंट होना चाहिए जिससे बच्चा क्लास में एंटर करता है तभी उसको एक्सपीरियंस हो ऐसा, तभी वो फील करे, उसके अंदर ऐसे फील आए कि वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को यहाँ बहुत अच्छे तरीके से सीखेगा। और टीचिंग लर्निंग मटेरियल होना चाहिए वहाँ पर, जो टीचर्स हैं उनको भी प्रॉपर टीचिंग एड के थ्रू पढ़ाना है, स्टूडेंट्स पार्टिसिपेशन भी होना चाहिए, डेमोक्रेटिक मैनेजमेंट होना चाहिए। तो इस तरह से हमारा जो है, इस तरह की हमारी क्लास होनी चाहिए। तो इसका मतलब यह है कि क्लास वो स्थान है, वो जगह है जहाँ पर कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस हमारा अनुदेशनात्मक रूप में होता है और इसमें जो टीचर है, स्टूडेंट्स हैं, सब दोनों मिलकर काम करते हैं। टीचर जो है बहुत सारी स्ट्रेटजी अप्लाई करता है, बहुत सारी मेथड अप्लाई करता है बच्चों को सिखाने के लिए और साथ-साथ में क्लास में बच्चों का ऑब्जर्वेशन भी करता है। और जो क्लास में भी हमने बताया कि प्रॉपर सीटिंग अरेंजमेंट प्रॉपर होना चाहिए, तो इसका मतलब क्या है कि जो क्लास है, क्लास के मैनेजमेंट के अंतर्गत जो फिजिकल रिसोर्सेज हैं और ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, दोनों के मैनेजमेंट को शामिल किया जाता है। फिजिकल रिसोर्सेज में आपका ब्लैक बोर्ड हो गया, चौक है, डस्टर है, आपकी लाइब्रेरी हो गई जहाँ से आप बुक्स लेते हैं, तो ये सब आपकी फिजिकल रिसोर्सेज हुए। ह्यूमन रिसोर्सेज में टीचर हैं, स्टूडेंट्स हैं, जो अदर स्टाफ है वो। तो इस तरह से हमने देखा कि जो हमारा क्लासरूम मैनेजमेंट है यदि वो प्रॉपर होगा तो बच्चे का बच्चा जो है पढ़ने में इंटरेस्ट लेगा और उसका इंटरेस्ट डेवलप होगा। अब देखते हैं कि जो हमारे एम्स क्या हैं क्लासरूम मैनेजमेंट के, हम क्यों क्लासरूम मैनेजमेंट को प्रॉपरली करना चाहते हैं कि वहाँ पर लाइटिंग भी प्रॉपर होनी चाहिए और वहाँ पर साइज़ भी उनका प्रॉपर होना चाहिए, डिसिप्लिन भी होना चाहिए। तो सबसे पहला है क्रिएट एजुकेशनल एनवायरनमेंट। हमें वहाँ पर एजुकेशनल एनवायरनमेंट का निर्माण करना है जिससे कि जब बच्चा क्लास में एंट्री करे तो वो खुद ही सीखने के लिए मोटिवेट हो। दूसरा है मोटिवेटिंग स्टूडेंट्स टू लर्न। ऐसा एनवायरनमेंट हो कि बच्चों को सीखने के लिए प्रेरित करे जिससे कि उनको जो उनका अचीवमेंट लेवल है वो अचीवमेंट लेवल हाई हो सके। जैसे अभी बताया मैंने कि proper use of human and physical resources, जितने भी हमारे पास ह्यूमन रिसोर्सेज हैं और फिजिकल रिसोर्सेज हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कराएं जिससे कि टीचर्स को भी बेनिफिट होगा और स्टूडेंट्स दोनों को ही इसका बेनिफिट होगा। Permanent learning and providing high level, जो हम लर्निंग बच्चों को दे रहे हैं वो तभी परमानेंट होगी जब हमारा क्लासरूम मैनेजमेंट ठीक तरह से होगा, जब हमारा क्लासरूम एनवायरनमेंट इस तरह से होगा कि बच्चे उसमें सीख पा रहे हैं और उस बच्चों का ऑलराउंड डेवलपमेंट हो रहा है। जो क्लासरूम मैनेजमेंट है इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि जो उसने सीखा है उस सीखे हुए ज्ञान को स्थायित्व प्रदान करना, इस्टेब्लिशमेंट देना, और जो भी क्लास की सारी फैसिलिटीज़ हैं उन क्लास को पूरा फैसिलिटीज़ से प्रॉपरली बनाना, फैसिलिटीज़, सारी फैसिलिटीज़ वहाँ पर अवेलेबल हों, जिससे कि जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो इंटरेस्टिंग बनाया जा सके। इसके बाद है आपका टीचिंग लर्निंग मटेरियल। अब जब हमारा ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड आया था, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में ये बात की गई थी कि क्लास में टीचिंग लर्निंग मटेरियल होना बहुत ज़रूरी है। टीच, अपनी टीचिंग को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए हम क्लास में बहुत सारे ऐसे टी एल एम यूज़ करते हैं, जैसे कि आप चार्ट यूज़ करते हैं और आप रियल ऑब्जेक्ट को यूज़ करते हैं, मॉडल यूज़ करते हैं, इस तरह के बहुत सारे फ्लैश कार्ड यूज़ करते हैं। तो इस तरह के हम बहुत सारे रियल ऑब्जेक्ट भी यूज़ करते हैं, टी एल एम यूज़ करते हैं, जिससे कि हमारी टीचिंग इफ़ेक्टिव हो और बच्चा जो है उसे रटे नहीं, उसके अंदर हम, हमें इंफॉर्मेशन को भरना नहीं है, हमें बच्चे के अंदर वो क्रिएटिविटी लेके आनी है। वो क्रिएटिविटी कैसे आएगी? जब हम बच्चे को टी एल एम के थ्रू पढ़ाएंगे। तो जो भी स्कूल में टी एल एम होती है उसका मैनेजमेंट भी बहुत ज़रूरी होता है। जो हमारी टी एल एम है इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि हमारी जो हम बच्चों में हम क्वालिटी ला पाएँ, जो एजुकेशनल क्वालिटी है वो क्वालिटी दे पाएँ बच्चे को, और जो भी वो सीखें वो यदि हम वो हमको दिखाकर सिखा रहे हैं तो वो ज़्यादा उस पर ज़्यादा सीख पाएंगे और इंटरेस्ट भी लेंगे, उन्हें रटना भी नहीं पड़ेगा और उनका मेंटल लेवल भी हाई होगा। और इस तरह के प्रबंधन से उस उनके अंदर भी और सारी मेथड्स भी हम डेवलप कर पाएंगे और स्थायित्व प्रदान तो होगा ही, क्वालिटी क्वालिटी भी मेंटेन होगी, इस्टेब्लिशमेंट भी होगा जो हम आ, उनको नॉलेज दे रहे हैं उसका। और जो भी टीचिंग लर्निंग यूज़ की जा रही है उसको हमें ये देखना है कि हम कम से कम लागत पर उसको बनाएं। तो अब हम पहले ये देखते हैं कि इसकी जो टीचिंग लर्निंग का हमारा जो प्रोसेस है उस मैनेजमेंट का वो प्रोसेस क्या है। पहले है management of purchase teaching learning material. बहुत सा ऐसा लर्निंग मटेरियल्स होते हैं जिन्हें हम बाहर से परचेज करके लाते हैं। जैसे हम ग्लोब है, ग्लोब हम ग्लोब का मॉडल भी बना सकते हैं लेकिन हम उसे परचेज करके भी लाते हैं। तो ऐसे जो टीचिंग टीएलएम होती हैं इन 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 टीएलएम को बिल्कुल सफाई से रखना चाहिए, सफाई का प्रबंध होना चाहिए और जिससे कि हमने उसको यूज़ किया उसके बाद उसको उसके एक प्रॉपर प्लेस पर रख दें। उसका एक प्रॉपर प्लेस होना चाहिए, एक रूम होना चाहिए जहाँ पर कि इस तरह की टीएलएम रखी जाए। और दूसरा सबसे बहुत ज़रूरी बात कि इसका एक रजिस्टर भी होना चाहिए, जैसे जिसे हम इशू रजिस्टर बोल सकते हैं कि आपने वहाँ से जो भी रूम है उसका जो भी रूम इंचार्ज है जहाँ पर टीएलएम रखी है, आपने वहाँ से टीएलएम इशू कराई तो उस रजिस्टर में मेंटेन होगा कि इस टीचर को ये टीचिंग एड इशू की गई, इस डेट में इशू की गई और किस कब वापस ली गई। वो साइंस टीचर ने ली है, साइंस टीचर का नाम होगा और यदि एस एस टी वाले टीचर ने ली है तो उनका नाम होगा। तो मतलब उसका पूरा ब्यौरा रहेगा कि कब वो चीज़ दी जा रही है और कब वो चीज़ आ रही है। उस रजिस्टर में हमने जब वो चीज़ खरीदी थी, अपना टी एल एम वो लिया था, उसका अमाउंट भी होना चाहिए कि इस इस डेट में इतने अमाउंट में ये खरीदी गई, मतलब इतना पैसा इस पर खर्च किया गया। और जो भी टी एल एम हमारे हम मार्केट से लेकर आ रहे हैं, तो जिस सब्जेक्ट की भी वो टी एल एम है तो टीचर को उसके बारे में जानकारी ज़रूर होनी चाहिए, जिससे यदि मान लो वो थोड़ा बहुत ख़राब हो जाए तो उसको ठीक कर सके। और रखने की व्यवस्था तो होगी होगी उसकी। और जो भी हमारे टी एल एम है उसके प्रयोग करने के लिए आ, हर क्लास में जो है हमारे पास प्रॉपर प्लेस होना चाहिए, जिससे कि हम उसका डेमोन्स्ट्रेशन अच्छी तरह से क्लास में कर सकें। ये तो हो गई बात जो हमने बाहर से खरीदी थी। दूसरा है हमारी जो हमने खुद बनाई है, management of self constructed teaching learning material, स्वनिर्मित शिक्षण सामग्री। बहुत बहुत बार ऐसा होता है कि हम खुद चार्ट के चार्ट बना लेते हैं, मॉडल बनाते हैं, फ्लैश कार्ड बनाते हैं, तो इसके प्रबंधन के लिए भी हमें प्रयास करने चाहिए। तो वो क्या प्रयास क्या हैं कि जो भी हम टी एल एम बना रहे हैं तो टीचर को पहले उस टी एल एम की जानकारी होनी चाहिए, उसे खुद उसमें स्किल होना चाहिए जिससे कि वो प्रभावशाली टी एल एम को बना सके। और दूसरा यह है कि हम टी एल एम खुद बना रहे हैं तो हमें ये भी देखना है कि इस पर कम से कम पैसा खर्च हो, मतलब हमें क्या है इनपुट कम होना चाहिए और आउटपुट ज़्यादा आना चाहिए, इस तरह का हमें ध्यान रखना है। और इस तरह की जो टी एल एम है उसके लिए जो टीचर्स को ये भी ध्यान देना है कि कम से कम उस पर पैसा खर्च हो। और टी एल एम बनाते समय स्टूडेंट्स की हेल्प लेना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि उनके अंदर भी ये स्किल डेवलप होगी, वो खुद बनाएंगे, खुद सीखेंगे, इससे उनके अंदर स्किल तो डेवलप होगी, साथ साथ में वो कंसेप्ट भी डेवलप होगा। और इसके लिए भी प्रॉपर प्लेस होना चाहिए रखने का कि हमें कहाँ पर ये जो हमने चार्ट बनाया है या हमने मॉडल बनाया है, फ्लैश कार्ड बनाए हैं, हमें फिर दोबारा यूज़ करने हैं तो हमें वो कहाँ पर रखने हैं। थर्ड है मैनेजमेंट ऑफ एनवायरमेंटल टीएलएम, पर्यावरणीय शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रबंधन। बहुत से हमारे ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिन्हें हमें रियल ऑब्जेक्ट के थ्रू पढ़ाना होता है, जैसे हमें फल पढ़ाना है, फूल पढ़ाना है, पत्ती पढ़ाने हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो हमारे स्कूल के कैंपस में ही फूल पत्ती अवेलेबल हैं तो हम वहीं से लेकर आएंगे। तो इसके लिए क्या करना है कि जो हम टीएलएम वहीं से लेकर आ रहे हैं तो स्टूडेंट्स को हमें पहले तो एनवायरमेंटल बैलेंस के बारे में बताना है और बच्चों से अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाने लगवाने हैं, और जिससे कि वो भी एनवायरनमेंट के बारे में जान पाएँ और ये जान पाएँ कि हमें ये कैसे किस तरह से टीएलएम में भी किस तरह से यूज़ हो सकती है। अब बहुत बार हम क्या करते हैं कि पत्ती हमने एक बार तोड़ ली फिर फेंक दी, नहीं, हमें ऐसा नहीं करना है। यदि हमें वो दोबारा रीयूज़ करनी है तो हमें कहीं ऐसे ठंडे प्लेस पर रख देंगे जिससे कि हम उसको दोबारा भी यूज़ कर सकें। और इन ये जो टीएलएम है इनका प्रयोग अधिक समय तक हमें नहीं कर नहीं करना चाहिए क्योंकि गुणवत्ता इसकी धीरे धीरे कम होने लगती है। इस तरह से जो टीचिंग लर्निंग मटेरियल का प्रबंधन है प्रकृति के आधार पर ही होता है। प्रत्येक सामग्री का प्रबंधन एक समान नहीं हो सकता। मतलब जो क्रय की गई सामग्री है, क्रय की गई है टीचिंग लर्निंग मटेरियल है, इसका मैनेजमेंट अलग तरह से होगा, बनाई गई का अलग तरह से होगा और एनवायरमेंटल का अलग तरह से होगा। ये तो था हमारा टीएलएम। इसके बाद हम देखते हैं लाइब्रेरी मैनेजमेंट। जो लाइब्रेरी है वो स्कूल का बहुत महत्वपूर्ण अंग माना गया है। जैसे कि प्रिंसिपल को स्कूल का मस्तिष्क कहा जाता है, टीचर को पल्स कहा जाता है और जो लाइब्रेरी है वो लाइब्रेरी को लाइब्रेरी जो है स्कूल का हार्ट है, किसी भी संस्थान का हार्ट है। कि ये डिपेंड करता है किस तरह की बुक्स हमारे पास अवेलेबल हैं, क्या वो बुक्स अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स हमारे पास आ रही हैं, मतलब जो नॉर्म्स के अकॉर्डिंग बुक्स लाइब्रेरी में होने चाहिए, क्या वो बुक्स वहाँ पर अवेलेबल हैं, और जो हमारे पर कोर्स हैं उन कोर्स के अकॉर्डिंग बुक्स हैं या नहीं हैं। इसीलिए इसे बौद्धिक प्रयोगशाला के रूप में भी देखा जाता है। जो हमारी लाइब्रेरी है इसमें जो बुक्स का कलेक्शन होता है, बुक्स का कलेक्शन कोर्स के अकॉर्डिंग और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो इस हमें जो हमारा लाइब्रेरी है उसका मैनेजमेंट भी हमें प्रॉपर वे में करना है। लाइब्रेरियन होगा, लाइब्रेरियन क्या करेगा, अपना इशू रजिस्टर बनाएगा कि बच्चे बुक इशू करा रहे हैं तो प्रॉपर एंट्री होनी चाहिए, टीचर इशू करा रहे हैं तो उसकी भी प्रॉपर एंट्री होनी चाहिए, कौन सी डेट में करा रहे हैं, उन्हें कब वापस करना है, और इसका एक हम लाइब्रेरी फंड भी बना सकते हैं। तो जो है कि इस तरह से हमें लाइब्रेरी का इनरिच करने के लिए इसका प्रॉपर मैनेजमेंट हमें करना होता है। अब ये देखते हैं कि भाई लाइब्रेरी की लाइब्रेरी को हार्ट कहा जाता है तो इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। सबसे पहला तो ये कि हमारी जनरल नॉलेज में इम्प्रूवमेंट होता है। हम लाइब्रेरी में जाते हैं, वहाँ बैठते हैं और वहाँ पर जाकर बुक्स को स्टडी करते हैं, बुक्स पढ़ते हैं, इससे हमारी जनरल नॉलेज डेवलप होती है। और जब हम वहाँ बैठकर पढ़ते हैं तो हमारी जो सेल्फ स्टडी की हैबिट भी डेवलप होती है। और जो लाइब्रेरी है वो टीचर्स और स्टूडेंट्स दोनों के लिए ही यूज़फुल है। किस तरह से यूज़फुल है? टीचर को भी अपने आप को अपडेट करने के लिए अपनी नॉलेज में इम्प्रूवमेंट लाना चाहिए, अपनी नॉलेज को इनरिच करना चाहिए, और ये उसके इंटेलेक्चुअल के लिए और वोकेशनल डेवलपमेंट के लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो जो हमारे लाइब्रेरी है वो एक ऐसी एजुकेशनल लाइब्रेरी है कि जिसके द्वारा हम जो है शिक्षण विधान में रिसर्च भी कर सकते हैं। जैसे कि माध्यमिक शिक्षा आयोग ने भी कहा है, पुस्तकालय प्रगतिशील शिक्षण विधियों को व्यवहार में लाने के लिए प्रमुख साधन है। उन्होंने कहा कि जो लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी जो, जो हमारी प्रोग्रेसिव टीचिंग मेथड्स हैं उसको व्यवहार में लाने का एक हमारे पास पूरा रिसोर्स है। तो हमें जब भी हम फ्री टाइम होता है, टीचर्स के पास होता है, बच्चों के पास होता है, तो उन्हें इसका यूज़ करना चाहिए लाइब्रेरी में जाकर। और टीचर्स को, जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स के लिए एक पीरियड भी होना चाहिए लाइब्रेरी का कि वो लाइब्रेरी में जाएं और उन्होंने वहाँ पर क्या पढ़ा है उसको भी एक रजिस्टर में मेंटेन होना चाहिए कि आपने लाइब्रेरी में किस समय आप लाइब्रेरी में गए, आपने कौन सा कंटेंट वहाँ पर पढ़ा और उस कंटेंट को पढ़ने से आपको क्या नॉलेज मिली। तो इस तरह का भी एक रजिस्टर मेंटेन किया जा सकता है। ये टीचर्स के लिए भी हो सकता है और स्टूडेंट्स के लिए भी हो सकता है। और लाइब्रेरी से क्या होता है, helpful in co curricular activities. ये हमारी को करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी हेल्प करती है। किस तरह से हेल्प करती है, जैसे मान लीजिए हमें कोई ऐसे कंपटीशन कराना है या डिबेट कराना है, पोएम कंपटीशन कराना है या जीके कंपटीशन कराना है, तो इसमें भी हम लाइब्रेरी की हेल्प ले सकते हैं। जो भी स्टूडेंट्स इसमें पार्टी, जो भी आ, हमारी एक्टिविटीज़ होंगी या जो हमारी ये कॉम्पिटिशन्स होंगे, इसमें जो बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे उन वो लाइब्रेरी से जाकर बुक्स पढ़ सकते हैं, उनकी हेल्प ले सकते हैं। इससे क्या होगा, उनको नॉलेज तो बढ़ेगी बढ़ेगी, साथ में वो को करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट कर पाएंगे। इस तरह से जो है लाइब्रेरी में और भी बहुत सारा हमारा ये वेरियस इंटरेस्ट डेवलप होते हैं कि हम वहाँ बैठकर पढ़ते हैं, हमारा मानसिक मस्तिष्क का विकास होता है और हमारे खाली समय का विकास होता है। और साथ में खाली समय में, खाली समय जो हमारे पास होता है उसको हम पर्पसफुल बनाते हैं, मीनिंगफुल बना सकते हैं वहाँ बैठ कर के। और जब हम वहाँ बैठकर बुक पढ़ते हैं तो हमारी साइलेंट रीडिंग की हैबिट भी डेवलप होती है। इस तरह से लाइब्रेरी का स्कूल में, किसी भी संस्थान में एक अपने आप में बहुत बड़ा रोल है। इसके बाद आपकी आती हैं टेक्स्ट बुक। टेक्स्ट बुक, अब ये हम किसी भी बुक को टेक्स्ट बुक नहीं कह सकते। हम लाइब्रेरी में गए, हमने वहाँ से मैगजीन उठा ली कुछ भी पढ़ने के लिए, तो वो टेक्स्ट बुक नहीं कहलाई जाएगी। टेक्स्ट बुक इंग्लिश में इसे बुक का प्रयोग किया जाता है, तो बुक जो है जर्मन भाषा की बीक से बना है, जिसका जिसका मीनिंग होता है ट्री, और फ्रांसीसी में इसको कहा जाता है बीक का मतलब होता है पेड़ की छाल। और आ, हम यदि इंडियन इंडिया की बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं एंशिएंट टाइम से हम इसे ग्रंथ कहते हैं। ग्रंथ का मतलब होता है गुथा हुआ या बंधा हुआ, यानी कि जो हमारी सारा मटेरियल है वो एक जगह गुथा हुआ है, एक जगह बंधा हुआ है। तो जो हमारी टेक्स्ट बुक होती हैं वो टेक्स्ट बुक विभिन्न विषयों की निश्चित पाठ्यचर्या के अनुसार विशेषज्ञों द्वारा जो पुस्तकें तैयार की जाती हैं, मतलब हमारा एक डिसाइडेड करिकुलम होता है, उस करिकुलम में जो यूनिट दी गई हैं उन यूनिट के अकॉर्डिंग ही उस टेक्स्ट बुक में मटेरियल होगा और ये एक किसी एक्सपर्ट द्वारा ही इन बुक को लिखा जाएगा। जो हमारी टेक्स्ट बुक होती हैं क्लासरूम टीचिंग के प्रयोग के लिए यूज़ की जाती हैं, किसी एक्सपर्ट के द्वारा बनाई जाती हैं और जो सामान्य शिक्षण युक्ति में भी संपन्न होती हैं। इस तरह से हम ये हमारी पाठ्य पुस्तक होती हैं। जो पाठ्य पुस्तक हैं आपकी, ये पाठ्य पुस्तक क्या करती हैं, हम ये भी हमारी नॉलेज को इम्प्रूव करती हैं और ये एक गाइडलाइन देती हैं टीचर को भी, स्टूडेंट को भी कि इन्हें कौन की, कि टीचर को क्लास में जाना है, कौन सी यूनिट चल रही है, कौन सा कंटेंट उसको पढ़ाना है। इस तरह से बच्चे को भी पता होता है कि मेरा कौन सा सब्जेक्ट है, ये साइकोलॉजी का सब्जेक्ट है, साइकोलॉजी में कौन सी यूनिट चल रही है, कौन सी टीचर मुझे पढ़ाने आने वाली है, इसके बाद कौन सा टॉपिक चलेगा और इस बुक में कौन सा टॉपिक है। तो मतलब ये है कि जो हमारी टेक्स्ट बुक हैं वो टीचर स्टूडेंट दोनों को ही गाइडलाइन देती हैं और इससे बच्चों में सेल्फ स्टडी की हैबिट भी डेवलप होती है और उनकी नॉलेज को जो इस्टेब्लिशमेंट मिलता है। मान लीजिए बच्चे ने कॉलेज में पढ़ा, स्कूल में पढ़ा, उसके बाद घर पे जाके उसको रिवाइज़ करता है। रिवाइज़ करने के बाद उसके मन में कुछ प्रश्न होते हैं, उन प्रश्नों को लेकर वो फिर टीचर के पास जाता है। इससे उसकी जिज्ञासा भी हल हो रही है और उसके जो वो सीख रहा है, जो उसको लर्निंग हो रही है, वो लर्निंग भी उसकी इस्टेब्लिश हो रही है। तो इस तरह से जो हमारी पाठ्य पुस्तकें, टेक्स्ट बुक हैं, ये साधन है, इसको साधन नहीं है, फिर भी ये जो है सुनियोजित रूप में तैयार की जाती हैं और जो हमारी अच्छी पाठ्य पुस्तकें हैं वो टीचर और स्टूडेंट्स दोनों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। इसके बाद आपका आता है वर्कबुक। वर्कबुक दो तरह की होती हैं, एक बच्चों के लिए होती है, एक टीचर्स के लिए होती है। स्टूडेंट्स की वर्कबुक आपने देखी होगी, बच्चों को जो है प्रैक्टिस कराने के लिए दे दी जाती है, तो वो बच्चे उसमें अपनी वर्कबुक में प्रैक्टिस करते हैं। इस इसी तरह से ही जो टीचर्स की वर्कबुक हैं, इसमें टीचर्स के जो भी डिसाइडेड फंक्शंस होते हैं, जो उन्हें काम होते हैं, वो काम उसमें उन कामों को उल्लेख होता है और साथ ही साथ में उन कार्यों का मूल्यांकन भी इसमें शामिल होता है। और इस प्रकार की जो ये वर्कबुक होती हैं, इसमें जो टीचर्स का जितना भी कार्य है उसका पूरा पूरा ये कार्य जो वर्कबुक है पूरा पूरा विवरण प्रस्तुत करती हैं। और ये कार्य पुस्तिकाओं के आधार पर ही हम ये डिसाइड किया जाता है कि किस व्यक्ति ने कौन सा कार्य किया, किस टीचर ने कौन सा कार्य किया। साथ साथ में जो वर्कबुक्स हैं ये भी बताती हैं कि ये जो काम है किस तरह से इस काम को किया गया है। इसके बाद है आपका use and management of dictionary. तो जो डिक्शनरी है हमारी, हम सभी जानते हैं, जैसे कभी-कभी ऐसा होता है कि हम टेक्स्ट बुक में से कुछ पढ़ रहे हैं तो कुछ ऐसा टफ शब्द आ गया है, टफ वर्ड आ गया है कि हमें उसका समझ नहीं आ रहा है, तो ऐसे में क्या करना है, हमें डिक्शनरी की हेल्प लेनी होती है। तो डिक्शनरी का भी जो हमारी स्कूल की लाइब्रेरी होती है वहाँ पर इसका प्रॉपर मैनेजमेंट होता है, वहाँ पर डिक्शनरी होती है। तो ये जो डिक्शनरी है स्टूडेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए, दोनों के लिए ही हेल्पफुल होती है और इसका जो मैनेजमेंट है प्रॉपर लाइब्रेरी में किया जाता है। इसके बाद है आपका शिक्षक संदर्शिकाएं, टीचर गाइड। जैसे कि टीचर गाइड आप नाम से ही पता चल रहा है कि ये टीचर को, टीचर के लिए है ये।
तो इसमें क्या, ये जो है टीचर्स की हेल्प के लिए लिखी गई हैं और प्राइमरी जो क्लासेस हैं उन क्लासेस में जो टीचर्स हैं उनको कंपलसरी इसका जो है यूज़ करना होता है। ये जो हमारी संदर्शिकाएं हैं या गाइड हैं इसमें कठिन शब्दावली होती है, टीचर्स के लिए और अधिक जानकारी होती है और क्लास में स्टूडेंट्स की जो हमारी इमेजिनेशन होती है, जब उनकी जिज्ञासा होती है, उन्हें उत्तर किस तरह से दें, शिक्षण से संबंधित सारी पाठ्य योजनाएँ भी इसमें दी जाती हैं। जो संदर्शिकाओं का प्रयोग होता है ये सभी प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय में उपलब्ध है और संदर्शिकाओं के प्रयोग हेतु शिक्षकों को प्रशिक्षण संस्थान, जो भी उनका प्रशिक्षण संस्थान होता है वहाँ पर उनको इस कैसे यूज़ किया जाता है, इसकी इसको बताया जाता है कि आपको इसको इसको कैसे यूज़ करना है। इसमें प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षण विधि के प्रयोग सरल और रुचिपूर्ण गतिविधि आधारित रूप में वर्णित होते हैं। इस तरह से आज हमने जाना कि क्लासरूम मैनेजमेंट के बारे में, text book, library, workbook, teacher guide और डिक्शनरी। तो आज हमारा यहाँ पर ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट टॉपिक में हम टाइम मैनेजमेंट या टाइम टेबल के बारे में डिस्कस करेंगे। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए और अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thanks for watching.